थाना मेरा ठेर के महमूद पुर माफी में 5 दिन से लापता यूवक का शब आड़ी आफिस थाना मजोला में मिला तरसल पांच नौंबर दुयार सत्रा को महमूत पर माफी से नारायन सिंग पुत्र नत्तो सिंग की पतनी प्रेमबती ने बताया कि नारायन सिंग अभी घर बापस नहीं आये हैं जिसको लेकर परिवार के लोगों ने ठाने में गुमशुदगी की तहरीर दी जिसको लेकर पुलिस ने जाच शुरू कर दी जाच के आधार पर पुलिस को परिजनों ने नारायन सिंग की पतनी पर ही शक जताया और उससे पुत्ताज के लिए कहा और बताया कि प्रेम्बती के अवै सम्मन अपनी बेहन के देवर राजकुमार से हैं जो आए दिन उससे मिलने आता जाता रहता है भरीजिनों के शक पर शुक्रवार देराथ पुलिस ने नारायन सिंगी पतनी को हिरासत मेले कर उस्ताज की तब उसने फुलिस को बताया कि पांस तारिक की रात कोई मैं और मेरे प्रेमीर राजकुमार को तरहिमराज निवासी बटवा थानन नखासा और उसका दोस्त के साथ मिलकर कला दवा कर हत्या कर दी उसके शब को बोरी में भरकर सबजी ले जाने वाली काड़ी में रख आर्टी ओ आफिस के पास नाले में बहा दिया पती को मारने की बज़ा पूछने पर उसने बताया कि मेरे पती को हमारे संबंदों की जानकारी हो गए थी जिसको लेकर हमने प्लानिंग की और घटना को इंजाम दिया फुलिस ने उसके प्रेमी राजकुमार और पत्नी की निशादेही पर शब को बरामत कर लिया शब पानी में पड़े होने की बज़ा से फूल गया था गर्दन और सीने पर खून के धक्के जमे हुए थे शब पर सिर्फ अंडर्वियर और बन्यान पहन रखा था नारायन सिंग के दो बच्चे कामनी और पवन है मौके पर पहुँची फॉरेंसिक टीम ने किया निरिक्षण गटना पर पहुँचे एस पी देहाद दुरे संकर सिंग